आज का चो टॉपिक है वो स्टार्ट करते हैं आज का चो टॉपिक है वो है डीप क्लिंजिंग ठीक है जैसे आपने बहुत दफा सुनाया है कि हम डीप क्लिंग करते हैं अपने कमरे की, अपने घर की, अपने वाश्रूम की, अपने वाडरोग की, अपने कबर्द, अपने ड् refrigerator की, freezer की, किसी भी चीज की, वो क्यों जरूरी होती है? वो इसलिए जरूरी होती है कि उसके अंदर जितना clutter, जितना dust, जितना dirt और जितना waste पड़ावा होता है, वो सब कुछ निकल जाए और जगा विल्कुल साफ सुतरी हो जाए. जो हमारा topic है, cleansing, उसका मतलब भी deep cleaning of skin ही है. Deep cleaning करना क्यों जरूरी होता है? ये देखें, ये हमारा pore है, या हमारी skin के उपर जो pores है, ये उसकी opening आप समझें, ये उपर है. और ये नीचे आप देख रहे हैं, ये एक जगा नजर आ रही है, आपको एक रास्ता नजर आ रहा है, इसके अंदर सारे का सारा जो sebum है, जो भी products आप लगाते हैं, जिसमें आपका make-up होता है, जिसमें आपका moisturizer हो सकता है, जिसमें आपका sun lock होता है, ये सब की concealer हो सकता है, कोई भी चीज हो सकती है, जो आप लगाते हैं, वो सब इसी के अंदर फसता जाता है, जब वो इसके अंदर फसता जाता है, और आप इसकी सफाई नी करेंगे, तो आप खुछ सोचें क्या होगा, आपकी skin जो है, वो आपको पहले जैसी नहीं लगेगी, आपकी skin आपको healthy, fresh ग्लोई, और आपको लगेगा, वो डल होती चारी है, और कोई मेकप करने के लिए बहुत जरूरी है, डीप क्लिंजिंग, अब जो क्लिंजिंग होती है, उसके लिए डिफरेंट प्रॉड़क्स यूज किये जाते हैं, लेकिन आपको अपको अपनी skin और अपनी रुटीन के अपनी प्रॉड़क्स यूज करना चाहिए, जैसे मैं अभी आपको कुछ प्रॉड़क्स यूज है वो डिखाऊंगी और इनको जो अगर आप अप्रॉपिय प्रॉड़क्स यूज नहीं करेंगे अक्रॉडिं तो आप देखेंगे कि आपको वो रिजल्ट नहीं मिलेगा, जो के आपने फोर्स ही कियावा है या जो आपको मिलना चाहिए, ठीक है? अच्छा, क्लिंजिंग जो है क्या रोज कर सकते हैं, या दिन में दो दफ़ा कर सकते हैं, एक दफ़ा कर सकते हैं, कैसे करने चाहिए? ये डिपेंड करता है कि आपकी स्किन जो है, वो किस किसम की है अगर आपकी skin जो है वो oily है बहुत ज्यादा sebum बनाती है तो इसका मतलब है कि आप या बहुत ज्यादा उस पर पसीना आता है या बहुत ज्यादा oily है तो फिर आप दो दफा भी cleansing कर सकते हैं जैसे सुबह उटके आप पहले cleansing करेंगे उसके बाद face wash करेंगे और रात को सोने से पहले आप पहले cleansing करेंगे और फिर face wash करेंगे ठीक है लेकिन अगर आपकी skin जो है वो normal है या normal to dry है तो आप एक दफा भी cleansing कर सकते हैं प्रेफरेबली अगर आप रात को करेंगे तो क्या होगा कि सारा दिन जो भी आपने moisturizer, जो भी product, makeup या पिर sunblock, कुछ भी आप लगाते रह सब कुछ जो है जो फसावा होगा वो सारे का सारा clear हो जाएगा और एक और फायता इसका बहुत बढ़ा यह होता है कि जब आप deep cleansing करेंगे और उसके बाद face wash करके अपनी night applications लगाएंगे तो आप देखेंगे कि उनका result जो है वो कितना अजादा और कितना अच्छ हो जाएग से पहले करनी होती है ठीक है और आपको मैंने बता दिया कि किसी भी तरह की skin type हो cleansing is required ठीक है अच्छा यह तो हो गया कि अगर आप घर में cleansing करेंगे तो फिर आपने किस तरह से करनी है मैं आपको कुछ cleansing के products दिखा रही हूँ यह देखें यह normal to dry या aged या mature skin के लिए cleansing clay है ठीक ह यूज करने का तरीका क्या होता है कि आपने हलका सा skin को damp कर लिया यानि कि गीला नहीं करना पूरा पर हलका सा नम कर लिया और उसके बाद आपने यहां पर अपनी cleansing का जो भी material हो लिया और जैसे आप स्क्रब करते हैं बिल्कुल उसी तरह से आपने cleansing कर लेनी है अच्छा क्ल बहुत ज्याता oily skin है बहुत ज्याता पसीना आता है या डेली आपने make-up वेयर करना है और उसके इलावा ब्लाक हैट वाइट बहुत बन जाते हैं तो फिर या पिर अखनी है तो फिर आप यह वाली cleansing clay इसको यूज कर सकते हैं इसको भी मैंने आपको बताया है आप एक दफा इसको भी में एक दफार यूज कर सकते लाप इसको वीक में a five यूज करेंगे के सारे का सारा का सारे के शारा ड़त जितना जो कुछ फसा हुआ था, कोई केरटिन फसी थी आपके इसके अंदर, सब निकालने का, इवन ब्लाक हैट्स को भी रिमूव करने में हल्पुल है, कभी भी दबा दबा के आपने ब्लाक हैट्स नहीं निकालने, ठीक है, अच्छा क्लिंसिंग का एक और जो प्रोसीजर है, या एक और अच्छा तरीका है, वो यह होता है, कि यू आल्सो नीड टो एक्सपोलियेट यूर स्किन, क्योंकि अगर आप स्किन को एक्सपोलियेट करके डेट स्किन नहीं हटाते तो उसे प्रोब्लम या इशू यह आता है, कि फिर आपकी क्लिंसिंग जो है, वो उतनी 15 days की गवर सकते हैं, यह लिक जो है, यह जो है, यह लापकोलिक असेट की पील है, और इसके अंदर 10% असेट है, इसको 10 से जादा यूज नहीं करना, हल्का सा नम कर लेंगा आप नियू जैसे आप डिल्कुल जैसे आप यूज करते है, कोई सवी स्क्रब इसी तरह से आपन 10 seconds के लिए यूज करना है और फिर उतार देना है इसको आपने छोड़ना नहीं है अब जो मैं आपको दिखाने लेगी हूँ ये भी AHA के साथ है ये वाली पील लेकिन इसमें 8% पील है जो मैंने पहले दिखाई है 10% है सकने के हिसाब से अगर स्किन थिक है बहुत ज्यादा ओईली है पसीना भी आता है अक्नी प्रोन है तो फिर आप ये वाली कर सकते हैं अगर आपकी नॉर्मल स्किन है या मिचूर स्किन है या नॉर्मल टु ड्राय स्किन है तो फिर आप ये कर सकते हैं तरीका जो है वो से पहले क्लिंजिंग, उसके बाद face wash, उसके बाद आपने exfoliate करना है, फिर आपने mask लगाना है, और फिर आपने toner लगाना है, जब आप mask को उतारेंगे, तो फिर तोनर जरूर लगाना है, अच्छा ये देखें, ये मैं आपको इस तरह का तोनर दिखा रही हूँ, जो जिसके अंदर तीन तरह की चीज़े हैं, ठीके, ये क्या करता है, कि ये आपका make-up remover की तरह भी काम करेगा, और उसके इलावा जो है, ये as a toner भी काम करता है, तो आप इसको face wash करने से पहले make-up उतारने के लिए भी use कर सकते हैं, और face wash करने के बा तो फिर आपने ये वाला टोनर करना है, इसके अंदर make-up remover नहीं है, इसके फुल या complete toner, ये soul toner है, इसका मतलब है कि ये हमेशा आप face wash करने के बाद यूज करेंगे, ठीक है, उसी तरह से मैं एक और आपको टोनर दिखा रही हूँ, ये combination skin या sensitive skin के लिए है, इसके अंदर भ करेंगे, ठीक है, अच्छा, जो skin है, उसकी सफाई, इसलिए बहुत जरूरी होती है, कि अगर आप उससे साफ नहीं रखेंगे, तो भी साफ नहीं रहेगी, और जब साफ नहीं रहेगी, तो आपको कभी भी fresh or healthy और अच्छी नहीं लगेगी, ठीक है, अच्छा, पिर बहु वो जो है, वो uncontrolled form में होता है, uncontrolled form का मतलब ये होता है, कि हमें नहीं पता होता कि उसके अंदर कितनी concentration है, किसी भी ingredient की, वो भी आपको burn कर सकता है, वो भी आपको irritation दे सकता है, और वो भी आपकी skin के उपर किसी भी किसम की allergy दे सकता है, इसलिए preferably ये ज़्यादा बेतर है, कि आप जो है, वो कोई जो ready product है, जो कि ready made product है, जो कि available होता है, आप उसी को use करें, रादर दें यूजिंग आपके kitchen products, इस जादा safe रहेगा, अब हम आजाते हैं कि आप अपनी routine में, जो हो cleansing करते हैं, और आप सारा खयार रख रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, और पर भी आपको लग रहे है कि तिनी क्योंकि घर्मी बहुत जादा है, आपको लग रहे है कि मेरी skin जो है उसकी tone, उसका texture वो अच्छा नहीं है, वो अभी भी rough लगती है, और अभी भी fresh नहीं लगती है, या उसका tone या उसकी uneven tone जो है, वो ठीक नहीं हो पा रहे हैं, तो उसके लिए आप न जो cleansing है वो clinic में आके करा लिए है, जब आप clinic में आके cleansing करवाएंगे तो आप देखें अगर आपके जो खुँच से यूज करने वाली चीतों का result है, उससे कहीं ज्यादा result आपको मेल सकेगा, जब आप जो है यह क्लिनिक में आके as a procedure उसको करवाएंगे, ठीक है, इसके जिसकी वज़ा से ना सिरफ आपका पोर साफ हो जाता है, आपकी स्किन की डेड लेयर उतर जाती है, पट उसके साथ-साथ क्योंकि स्किन को ऑक्सिजन मिलती है, तो एक तम से जो है, फ्रेश, हेल्दी और ग्लोई हो जाती है, ठीके जी, तो यह था हमारा आज का जो भी मैंने आपके साथ डिसक्स करना था, या आपको इंफ्रमेशन देनी थी, होपुली आपकी गल्तियां आपको समझ आ जाएंगी, एसा होता है कि हमारे पास सारे के सारे प्रॉडक्स पड़े वे होते हैं, या हम उसको यूस भी कर रहे होते हैं, लेकिन हम यह पता नहीं होता, और ह हम कोई नहीं कोई गल्पी कर रहे होते हैं, जिससे हमारी स्केन पर हमें वो रिजल्स नहीं मिल रहे होते हैं, जो के मिलने होते हैं, चीके जी?